हाय व्यूअर, मेरा नाम अजय और आप देख रहे हैं Ki Education का यूट्यूब चैनल। आज हम आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से BEd first year first semester बाल्यावस्था विकास Topic 4 का लेक्चर 5, जिसका नाम है शिक्षा के सक्रिय तथा निष्क्रिय अभिकरण। चलिए समय न गवाते हुए हम आप Topic की तरफ चलते हैं। शिक्षा के सक्रिय तथा निष्क्रिय अभिकरण क्या है, इसके विषय में हम बता रहे हैं आपको। शिक्षा के अभिकरणों का एक वर्गीकरण शिक्षक एवं शिक्षार्थी के आपसी संबंध के आधार पर किया जाता है। इसे दो प्रकार से वर्गीकृत करते हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि शिक्षा का अभिकरण जो है शिक्षक एवं शिक्षार्थी के आपसी संबंध के आधार पर ही वर्गीकृत किया जा सकता है। आइए हम ये दो प्रकार से वर्गीकृत करते हैं, तो इसके विषय में हम समझते हैं आगे। पहला है शिक्षा के सक्रिय अभिकरण। सक्रिय अभिकरण में शिक्षक और शिक्षार्थी, शिक्षार्थी का तात्पर्य यह है कि जो शिक्षा ग्रहण करते हैं और शिक्षक का तात्पर्य है टीचर्स जो शिक्षा देते हैं। इनका आमने सामने तथा प्रत्यक्ष संबंध होते हैं। आमने सामने प्रत्यक्ष संबंध का तात्पर्य है कि जहाँ पे शिक्षक होते हैं वहाँ पर शिक्षार्थी भी होते हैं, दोनों लोग उपलब्ध होते हैं। इसे ही आमने सामने प्रत्यक्ष संबंध कहते हैं। और शिक्षा के सक्रिय अभिकरण औपचारिक अनौपचारिक दोनों प्रकार के हो सकते हैं, यानी औपचारिक भी हो सकते हैं, अनौपचारिक भी हो सकते हैं। और प्रमुख सक्रिय अभिकरण इस प्रकार हैं, जैसे में धार्मिक संस्था, विद्यालय, क्लब तथा समाज कल्याण परिवार मित्र मंडल आदि। अब हम दूसरे पॉइंट की तरफ चलते हैं, जिसका नाम है शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण। शिक्षा के सक्रिय अभिकरण का ठीक अपोजिट है शिक्षा का निष्क्रिय अभिकरण। बस अंतर यह है इसमें कि शिक्षा के सक्रिय अभिकरण में शिक्षक और शिक्षार्थी का आमने सामने प्रत्यक्ष संबंध होता था। इसमें क्या है कि शिक्षक और शिक्षार्थी यानी जो शिक्षा ग्रहण करते हैं इनका आमने सामने प्रत्यक्ष संबंध नहीं होते हैं। प्रत्यक्ष संबंध न होने का तात्पर्य यह है कि जैसे हम ऑनलाइन क्लास दे रहे हैं, अभी वीडियो अपलोड करेंगे और आपके पास पहुंचेगी।
तो ये हो गया शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण। आपके दिमाग में डाउट होगा कि ऑनलाइन लाइव क्लास चलती है वो क्या होगी, तो वो भी शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण होगी, क्योंकि वो किसी माध्यम के से आपको शिक्षा मिल रही है, क्योंकि किसी माध्यम से आपके पास वो शिक्षा मिल रही है। अगर डिस्कनेक्ट हो जाए, ना ही शिक्षक होंगे वहाँ पे और ना ही शिक्षार्थी होंगे, तो इसे तो इसलिए इसे हम शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरण के अंतर्गत रखेंगे। संबंध नहीं होते हैं। शिक्षा के उद्देश्य प्राप्ति के दृष्टिकोण से शिक्षा के निष्क्रिय अभिकरणों के मुख्य उद्देश्य हैं। क्या उद्देश्य हैं? जैसे पत्र पत्रिका, सिनेमा, दूरदर्शन, रेडियो तथा पत्राचार पाठ्यक्रम आदि। हमारी नेक्स्ट वीडियो टॉपिक पाँच का लेक्चर एक होगा, जिसका नाम है शिक्षा के औपचारिक तथा निरौपचारिक अभिकरण में अंतर। अभी हम आपको बताए बताए हैं शिक्षा का औपचारिक और निरौपचारिक अभिकरण क्या है। अब हम आपको बताएंगे शिक्षा के औपचारिक तथा निरौपचारिक अभिकरण में अंतर, जिससे आपकी डाउट और क्लियर हो जाएगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिए। और कोई भी टॉपिक, इस टॉपिक का कोई भी पॉइंट ना समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नीचे लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे जाके आप इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं और नोट बना सकते हैं। कोरोना में ऑनलाइन क्लास लीजिए, घर पे रहिए, सेफ रहिए। धन्यवाद।